सो हे गाइस, कैसे हो आप सब? आप सबका फिर से स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। और आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप Flipkart से अपना टैक्स रिपोर्ट कैसे download कर सकते हो, जो कि बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। मंथ के एंड पे हर बार आपको लगता होगा टैक्स रिपोर्ट, जहाँ पे कि आपका सब सेल्स का प्लस आपका टोटल रिटर्न्स का डिटेल्स होना चाहिए, जिसमें आपको क्लियरली मेंशन होना चाहिए वहाँ पे कि आपको कितना परसेंट टैक्स वगैरह लग रहा है। तो वही आज हम जानेंगे कि आपको Flipkart पे आज पूरा टैक्स रिपोर्ट कैसे download करना है, ताकि आप जो कि है G S T R one की फाइलिंग के लिए अपने सी ए को प्रोवाइड कर पाओ वो फाइल। सो गाइस, उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना Flipkart का पैनल लॉगिन कर लेना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं Flipkart का पैनल मेरा लॉगिन है। अब इसके बाद आपको इधर में एक ऑप्शन मिलता है रिपोर्ट्स का, तो आपको रिपोर्ट्स पर अपना जस्ट कर्सर ले जाना है माउस का, और उसके नीचे में लिखा हुआ है रिपोर्ट सेंटर, तो आपको रिपोर्ट सेंटर पे क्लिक करना है। जब रिपोर्ट सेंटर पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पेज लोड लेगा। इस पेज में आपको क्या करना है, सिंपली क्रिएट न्यू रिपोर्ट का आपको ऊपर में एक बटन मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो ये बटन है क्रिएट न्यू रिपोर्ट का, सॉरी इस पे आप क्लिक कर देना क्रिएट न्यू रिपोर्ट पे। जब आप क्रिएट न्यू रिपोर्ट पे क्लिक करोगे तो आपसे इधर पूछेगा रिपोर्ट टाइप, आपको रिपोर्ट टाइप में डाल देना है टैक्स रिपोर्ट्स, क्योंकि हम लोग का टैक्स का रिपोर्ट चाहिए इसलिए आ, मैं टैक्स रिपोर्ट इधर डालूंगा। अब रिपोर्ट सब टाइप लिखा है तो सब टाइप में आपको डालना है G S T R return report, तो G S T R report return report इतना डाल देना है। उसके बाद आपसे डेट पूछेगा कि आपको कौन सा मंथ का चाहिए। इधर आपको जो भी मंथ का चाहिए आप इधर डेट डाल सकते हो। तो अभी जैसे कि हमारा चल रहा है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई अभी मेरा चल रहा है, तो हम लोग को जून का लगेगा, तो मैं इधर जून डाल देता हूँ। जून डालने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली जनरेट पे क्लिक कर देना है। जब जनरेट पे क्लिक करोगे तो इधर में जो कि है आ, <clears throat> मेरे को जो कि है तुरंत download का ऑप्शन मिल गया, पर आपको शायद तुरंत download का ऑप्शन ना मिले तो आप थोड़ा वेट कर लेना, क्योंकि मैंने पहले ही जनरेट किया है तो ये ऑलरेडी जनरेटेड रिपोर्ट है बोल के मुझे डायरेक्ट download का ऑप्शन मिल गया। पर आप फर्स्ट टाइम अगर जनरेट करोगे तो आपका इन क्यू जाएगा या पेंडिंग में शो होगा, आप उसमें थोड़ा वेट कर लेना पाँच दस मिनट, उसके बाद आपका जो रिपोर्ट है वो अवेलेबल हो जाएगा। आपको अगर रिपोर्ट अवेलेबल नहीं हो रहा, ज़्यादा देर हो गया, तो आप एक रिफ्रेश करके देख लेना पेज को। पेज को रिफ्रेश करोगे तो आपको इधर download का बटन जैसे मेरे को इधर दिख रहा है वैसे आपको भी दिख जाएगा। आप इस पर download क्लिक करना और आपका जो रिपोर्ट है वो सक्सेसफुली download हो जाएगा। एक्सेल शीट फॉर्मेट में download होगा, उसको जो कि आप सीए को अपने प्रोवाइड कर सकते हो, उसके थ्रू जो आपका सीए होगा आसानी से आपका जो जीएसटी रिटर्न होगा उसको फाइल कर पाएगा। सो गाइस, इतना से वीडियो था। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि Flipkart से आपको अपना टैक्स रिपोर्ट कैसे download करना है। और बाकी अगर आपको जानना है कि आप अमेजॉन से कैसे अपना टैक्स रिपोर्ट download कर सकते हो, तो उसके लिए मेरा एक दूसरा वीडियो है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उसको जाके चेक कर सकते हो। इसी तरीके से जैसे मैंने आपको Flipkart पे सिखाया टैक्स रिपोर्ट download करना, उसी तरीके से मैंने अमेजॉन पे भी सिखाया है, तो आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।